नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज गुप्ता आप सभी लोगों का अपने YouTube चैनल गोल्डन फ्यूचर में स्वागत करता हूं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जो है होम्योपैथिक चिकित्सा अधिकारी का जो पेपर 30 सितंबर 2018 को आयोजित कराया गया था, उसके जनरल स्टडीज़ के यानी कि जो सामान्य अध्ययन के प्रश्न हैं उसकी हम यहाँ पर इस वीडियो में चर्चा करेंगे। जो पीसीएस 2018 28 अक्टूबर को होने वाला है, वो अभ्यर्थी भी इस वीडियो को देख लेंगे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के जो प्रश्न होते हैं उनके प्रश्नों का नेचर कैसा होता है, ठीक है, तो उनको एक नेचर पता चल जाएगा। हालांकि ये होम्योपैथिक चिकित्सा अधिकारी का जो पेपर था थोड़ा सा सरल है, पीसीएस अपर पीसीएस 2018 का लेवल थोड़ा इससे ऊपर रहेगा, लेकिन नेचर जो है यही रहेगा। इसके जो 30 सितंबर 2018 को परीक्षा आयोजित कराई गई थी, दो शिफ्ट में आयोजित हुई थी, एक फर्स्ट शिफ्ट और सेकेंड शिफ्ट। फर्स्ट शिफ्ट के जनरल स्टडीज़ के पेपर का हमने सॉल्व वीडियो जो है पोस्ट कर दिया है, और ये सेकेंड शिफ्ट का जो है इसमें समान अध्ययन के कुल 30 प्रश्न शामिल है, इसके हम चर्चा करेंगे। टोटल 150 प्रश्न थे, 120 सब्जेक्ट कंसर्न थे और 30 क्वेश्चन जो है जनरल स्टडीज़ के थे। तो इस ये सेकेंड शिफ्ट में पेपर आयोजित हुआ था, तो इसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना देरी बिना देरी किए जो है इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर आप देखिएगा पेपर में जो है पार्ट वन है, कंपलसरी पेपर है, ये अनिवार्य भाग वन जनरल स्टडीज़ समान अध्ययन। तो ये टोटल थर्टी क्वेश्चंस है जिसकी हम चर्चा इस वीडियो में करेंगे। तो पहला प्रश्न है कि लाल किला की मोती मस्जिद का निर्माण कराया था। देखिए दिल्ली में लाल किला है, वहाँ उसी के अंदर जो है एक मोती मस्जिद का निर्माण हुआ है। तो किसने कराया किसने कराया था? अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने, औरंगजेब ने। चार ऑप्शन है, तो यह डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। औरंगजेब ने जो है लाल किला के अंदर जो है मोती मस्जिद का निर्माण कराया था। तो पहले का डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था दूसरा, यदि कोई व्यक्ति भारत के संघीय मंत्रिमंडल के मंत्री के रूप में शपथ ग्रहण करता है तो क्या उसे अनिवार्य रूप से संसद का सदस्य होना चाहिए? यदि ऐसा नहीं है तो उसे कितनी समयावधि तक संसद की सदस्यता प्राप्त कर लेनी चाहिए? देखिए कोई भी व्यक्ति जो है संघीय मंत्रिमंडल में मंत्री का रूप शपथ ग्रहण कर सकता है, ऐसा प्रावधान किया गया है, लेकिन उसे संसद की सदस्यता छः माह के भीतर प्राप्त करना अनिवार्य है। ठीक है, तो यहाँ पर ये देखिए डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, नहीं और लेकिन छः माह में, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 338 के अंतर्गत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति राष्ट्रीय आयोग की नियुक्ति की जाती है। तो देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद 338 में जो है अनुसूचित जाति और जनजाति के राष्ट्रीय आयोग की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, ये प्रश्न पूछा गया है। तो जो भारत का राष्ट्रपति है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की जनजातीय राष्ट्रीय आयोग की नियुक्ति की जाती है। तो यानी तीसरे का सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला प्रश्न है 2014 में संपन्न हुए सोलहवीं लोकसभा के चुनाव में महिला सदस्यों की सही संख्या रही है। तो देखिए 2014 में आम चुनाव हुए थे, सोलहवीं लोकसभा का चुनाव हुआ था, वहाँ पर महिला सदस्यों की संख्या पूछी जा रही, तो महिला सदस्यों की संख्या बासठ थी टोटल। ठीक है, यहाँ पे बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही होगा। अब 2019 में जो है सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है पांचवा पूछा गया था कि अनुकूलतम जनसंख्या वह होती है जो प्रति व्यक्ति अधिकतम आय प्रदान करती है, यह कथन किसका है? ठीक है, तो यह कथन कथन किसका है? अनुकूलतम जनसंख्या वह होती है जो प्रति व्यक्ति अधिकतम आय प्रदान करती है। देखिए W M Thomson, T R Malthus, H Dalton का, टोडारो। हमको तो ये माल्थस लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा डाउट है, तो इस प्रश्न का आंसर जब हमें मिलेगा तो हम पिन कर देंगे कमेंट बॉक्स में, नहीं तो आप जो है आपको पता होगा तो इसका आंसर जो है कमेंट में दीजिएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था कि गरीबी की गहनता की ज्ञात करने के लिए किस अर्थशास्त्री ने निर्देशांक विकसित किया? देखिए गरीबी के आकलन के लिए कई कमेटी बनाई गई थी, जिसमें से मुख्य रूप से तेंदुलकर कमेटी और रंगराजन कमेटी जानी गई हैं। तो सी रंगराजन कमेटी इसका सही ऑप्शन है, डी वाला बिल्कुल सही है छठवें का। सातवां प्रश्न पूछा गया है आर्थिक विकास तथा पर्यावरणीय क्षरण के मध्य संबंध प्रदर्शित करने वाला वक्र कहलाता है, यानी कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट और पर्यावरणीय क्षरण, पर्यावरणीय ह्रास के मध्य संबंध स्थापित करने वाला जो वक्र कहलाता है वो कहलाता है पर्यावरणीय कुजनेट्स वक्र, पर्यावरणीय कुजनेट्स वर्क वक्र। ए ऑप्शन इसका सातवें का बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न, भारतवर्ष में उच्चतम आर्थिक समृद्धि दर प्राप्त की गई थी। तो देखिए जो विभिन्न योजना आयोग द्वारा योजना जो बनाई गई थी प्रथम पंचवर्षीय योजना से लेकर बारहवीं पंचवर्षीय योजना में, उसमें सबसे अधिक जो जीडीपी रेट यानी आर्थिक समृद्धि दर किस पंचवर्षीय योजना में भारत को प्राप्त हुई थी, ये प्रश्न में पूछा गया है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिया है बारहवीं, ग्यारहवीं, दसवीं और नौवीं। तो दसवीं पंचवर्षीय योजना में जो है सबसे अधिक उच्चतम आर्थिक समृद्धि दर जो है भारत ने प्राप्त की थी। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। आठवें का क्या आंसर हो जाएगा? सी। अगला प्रश्न पूछा गया था कि राज्य लोक सेवा के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति अनुच्छेद 316 के अंतर्गत किसके द्वारा की जाती है? तो देखिए ये राज्य लोक सेवा आयोग है, यहाँ पे आपको ध्यान देना, राज्य पूछा हुआ है। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? 316 के अंतर्गत की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? तो ये की जाती है राज्य के राज्यपाल के द्वारा। देखिए राज्य के राज्य के राज्यपाल के द्वारा नियुक्ति तो कर दी जाती है, लेकिन हटाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ भारत के राष्ट्रपति को है। तो यहाँ पे पूछा हुआ है, नियुक्ति पूछी गई है, तो नियुक्ति जो है किसके अंतर्गत हो जाएगी? राज्य का राज्यपाल। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न पूछा गया था, प्राचीनतम ऐतिहासिक ग्रंथ भारत में किसने दिया? तो जो प्राचीनतम ऐतिहासिक ग्रंथ जो है भारत में जो है कल्हड़ के द्वारा दिया गया था, ठीक है। जो राज तरंगणी, जिसको कश्मीर के इतिहास का वर्णन वर्णन किया गया है, राज तरंगणी जो कल्हड़ के द्वारा रचित है, वो प्राचीनतम ऐतिहासिक ग्रंथ है। किसने दिया था? कल्हड़ ने दिया था। ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा दसवें का। ग्यारहवां प्रश्न, जकार्ता किस देश में स्थित है? ये देखिए बहुत ही सरल प्रश्न है। जकार्ता किसकी कैपिटल है? इंडोनेशिया की कैपिटल है। तो ये इंडोनेशिया में स्थित है। अभी हाल ही में यहाँ पर कौन सा गेम हुआ था? एशियन गेम्स हुआ था। तो एशियन गेम्स से भी प्रश्न पूछे गए हैं इसमें। तो ग्यारह का कौन सा आंसर हो जाएगा? सी ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस 2018 का विषय क्या है? तो देखिए विश्व पर्यावरण दिवस जो है पूरे विश्व समुदाय ने उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में स्टॉकहोम सम्मेलन, जो स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम सम्मेलन में ये पढ़ लिया कि पर्यावरण की सुरक्षा के लिए प्रत्येक वर्ष पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाएगा और इसमें जो है एक मेजबान देश होगा। इस बार मेजबानी जो है भारत को मिली थी, ठीक है। और इसकी जो थीम निर्धारित की जाती है हर वर्ष, तो इस बार की थीम जो निर्धारित की गई थी प्लास्टिक प्रदूषण को कम करो, यानी beat the plastic pollution, beat the plastic pollution. B option इसका बिल्कुल सही होगा। एशियन गेम्स 2018 में किस देश ने सर्वाधिक मेडल प्राप्त किया? तो देखिए एशियन गेम्स से बहुत, एशियन गेम्स से भी प्रश्न पूछे गए हैं। एशियन गेम्स से प्रश्न पीसीएस 2018 में भी पूछे जाएंगे, तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा। तो एशियन गेम 2018 में किस देश ने सर्वाधिक मेडल प्राप्त किया? तो सर्वाधिक मेडल चीन ने प्राप्त किया था। एशियन गेम में सर्वाधिक मेडल फर्स्ट पे कौन था? चीन। और भारत किस पोजीशन पे था? आठवें पोजीशन पे था, ठीक है। तो इसको आप देख लीजिएगा, फर्स्ट वीडियो में हम पूरी डिटेल इसको बताए हुए हैं एशियन गेम से रिलेटेड, तो उसको आप वहाँ से वॉच कर सकते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था चौदहवां प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? चौदहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखिए ये राजधानी और देश राजधानी दिया भारत, नई दिल्ली, इस्लामाबाद बांग्लादेश की राजधानी लंदन होकर ढाका होती है। बहुत ही ईजी प्रश्न है, तो सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक बीज, एक बीजपत्री फसल नहीं है? यानी कि मोनोकॉट जो है फसल नहीं है, या मोनोकॉट पूछा जा रहा है, डाइकॉट नहीं पूछा जा रहा है। तो देखिए अरहर जो है, यानी पीस वगैरह होते हैं, यानी मटर वगैरह, अरहर वगैरह जो होते हैं, वो एक बीजपत्री न होकर के क्या होते हैं, डाइकॉट होते हैं, ठीक है, डाइकॉट होते हैं। तो अरहर हो जाएगा एक बीजपत्री फसल नहीं, जबकि चावल, गन्ना, मक्का, गेहूं ये सब क्या है, मोनोकॉट फसल है, ठीक है। तो पंद्रह का सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों यदि फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं, इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था सोलहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से एक असुमेलित युग्म का चयन कीजिए। देखिए अजोला दिया हुआ जैव उर्वरक बिल्कुल सही है, ढैंचा हरी खाद होती है बिल्कुल सही है, अमोनियम सल्फेट फास्फेटिक उर्वरक नहीं होता है ये बिल्कुल गलत है, कपास रेशे वाली फसल बिल्कुल सही है। तो पूछा है कि असुमेलित युग्म, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, अमोनियम सल्फेट फास्फेटिक उर्वरक नहीं होता है। तो सोलह का आंसर क्या हो जाएगा, सी। लंगड़ा एक प्रजाति है, लंगड़ा किसकी प्रजाति है?
तो ये एक तरह से इजी प्रश्न है, लंगड़ा जो है आम की प्रजाति है, ठीक है, जिसका बॉटनिकल नेम मैंगीफेरा इंडिका होता है। ये भी याद रखिए कि मैंगीफेरा इंडिका जो है, मैंगीफेरा इंडिका जो है आम का, मैंगो का क्या होता है, बॉटनिकल नेम होता है। और ये हमारा ठीक है, राष्ट्रीय फल भी आम को घोषित किया गया है भारत में। तो राष्ट्रीय फल घोषित भारत, पाकिस्तान, फिलीपींस, ये तीन देश जो है जहाँ पे आम को जो है राष्ट्रीय फल घोषित किया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति का श्रेय किसे दिया जाता है? ये देखिए भारत में पूछा गया, पहला दिया हुआ नॉर्मन बोरलॉग पहला आंसर, ये वर्ल्ड लेवल पे जो है हरित क्रांति के जनक है, जबकि भारत में कौन है? एम एस स्वामीनाथन। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही होगा। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? M S Swaminathan. विस्थापन अपान दूरी का अनुपात होता है, तो ये जो होगा इसका आंसर होगा सदैव धनात्मक होगा, ठीक है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सी, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए कौन सा सुमेलित नहीं है यह प्रश्न पूछा गया है। तो सूक्ष्म तरंगे बैकरल, देखिए हेनरी बैकरल दिया हुआ, ये हेनरी बैकरल ने माइक्रोवेव की खोज नहीं की थी। हेनरी बैकरल ने जो रेडियो एक्टिव, रेडियो एक्टिव की खोज की थी, रेडियो एक्टिव की खोज किसने की थी? हेनरी बैकरल ने की थी। मोबाइल फ़ोन की खोज जो है मार्टिन कूपर ने की थी। यूडोमीटर की खोज रेन गॉज ने की थी। बाईसाइकिल की खोज जो है मैकमिलन ने की थी। तो यहाँ पूछा है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाए? ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, यहाँ पर सुमेलित नहीं है, ठीक है, तो ए जो है यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है इक्कीसवां प्रश्न कि भारतीय घास एवं खरपतवार शोध संस्थान कहाँ स्थित है? ठीक है, Indian grass and fodder research institute कहाँ स्थित है? पंतनगर, लखनऊ, वाराणसी, झांसी। तो ये कहाँ स्थित है? झांसी, उत्तर प्रदेश के झांसी में स्थित है। डी ऑप्शन बिल्कुल इसका सही होगा। अगला प्रश्न, मानव शरीर में हीमोग्लोबिन जो एक ऑक्सीजन परिवहन प्रोटीन है, ठीक है, हीमोग्लोबिन जो मनुष्य के जो ब्लड में हीमोग्लोबिन पाया जाता है वो ऑक्सीजन के परिवहन का काम करता है। तो ऑक्सीजन परिवहन क्या है? प्रोटीन है, पाया जाता है। तो कहाँ पाया जाता है हीमोग्लोबिन? तो ये भी एक इजी प्रश्न है। आरबीसी में पाया जाता है, red blood corpuscles, WBC, white blood corpuscles और प्लेटलेट्स, यही चीज़ें होती हैं हमारे ब्लड में, ठीक है। तो इसमें जो आरबीसी में जो है हीमोग्लोबिन पाया जाता है। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है तेईसवां प्रश्न, यदि अल्फा एवं बीटा समीकरण x square plus eleven x plus fifty बराबर जीरो के मूल हो तो alpha upon beta plus beta upon alpha का मान है। तो इसको आप सॉल्व करिएगा, ठीक है, इसको सॉल्व करके बताइएगा क्या आंसर आएगा। चौबीसवां प्रश्न भी मैथ से पूछा, यदि एक वर्ग की परिमिति, देखिए एक वर्ग है, वर्ग की परिमिति जो है फोर एक्स प्लस एट, यानी परिमिति यानी पेरीमीटर हो गया, ठीक है, ये भी फोर एक्स प्लस एट, ये भी फोर एक्स प्लस एट, ये भी फोर एक्स प्लस एट है, तो उसका क्षेत्रफल होगा। तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, यानी कि ए स्क्वायर होता है। तो यानी पर, परिमिति यानी कि फोर ए बराबर आपका फोर एक्स प्लस एट हो गया, ठीक है।
फोर ए बराबर फोर एक्स प्लस एट हो गया, ए बराबर हो गया four x plus eight by four हो जाएगा। तो अब इसको अगर करेंगे तो एक्स प्लस टू हो जाएगा। अब एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर फिर कर देंगे क्षेत्रफल निकालने के लिए, तो x square b square plus two a b यानी कि फोर एक्स, यानी x square plus four x plus four, यानी कि बी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। बी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है पच्चीसवां प्रश्न है इसमें कि प्रथम ऑल इंडिया किसान सम्मेलन कहाँ हुआ था। देखिए प्रथम ऑल इंडिया जो किसान सम्मेलन हुआ था वो हुआ था लखनऊ में। कब हुआ था? 1936 ईस्वी में ऑल इंडिया किसान सम्मेलन का आयोजन किया गया था। ठीक है, लखनऊ में स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा इसे आयोजन किया गया था। छब्बीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन गदर पार्टी से संबंधित नहीं था? देखिए गदर पार्टी से संबंधित, गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 1913 ईस्वी में हुई थी। कहाँ हुई थी? सैन फ्रांसिस्को यूएसए में की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? लाला हरदयाल जी के द्वारा की गई थी। ठीक है, तो पूछा है कि गदर पार्टी से संबंधित नहीं थे, खुदीराम बोस जो है गदर पार्टी से संबंधित नहीं है। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही होगा। सत्ताईसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे ऋग्वैदिक काल में दस राजाओं का युद्ध हुआ था? तो जो ऋग्वैदिक काल में दस राजाओं का युद्ध हुआ था वो रावी नदी के तट पर हुआ था। कहाँ पर हुआ था? रावी नदी के तट पर। सत्ताईस का आंसर हो जाएगा सी। अट्ठाईसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस ऋषि ने गायत्री मंत्र की रचना की? गायत्री मंत्र ओम भूर्भुवः स्व, यानी गायत्री मंत्र की रचना किसके द्वारा की गई है? ये की गई है विश्वामित्र के द्वारा। ठीक है, विश्वामित्र के द्वारा गायत्री मंत्र की रचना की गई है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। कौन सी धातु सर्वप्रथम प्रयोग में की गई थी? उनतीसवां प्रश्न पूछा गया है कि कौन सी धातु सर्वप्रथम प्रयोग में की गई थी? लोहा, तांबा, टीन, चांदी। तो तांबा जो है सबसे पहले प्रयोग में लाई गई थी। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही होगा। अगला और अंतिम प्रश्न है कि विश्व के निम्नलिखित नगरों को 2015 की जनसंख्या के अनुसार घटते क्रम में सजाइए। तो ये देखिए 2015 पूछा हुआ, ठीक है। तो इसमें जो मैक्सिको सिटी है, दिल्ली है, टोक्यो है, शंघाई है, ये चार बड़े शहर जो है विश्व के बड़े शहर हैं। तो जिसमें मैक्सिको की, मैक्सिको सिटी मैक्सिको में है, दिल्ली इंडिया में, भारत में, टोक्यो जापान में, जापान की कैपिटल है, शंघाई जो है चीन का बहुत बड़ा शहर है शंघाई। तो सबसे अधिक जो जनसंख्या है इसमें वो टोक्यो की सबसे ज़्यादा है जनसंख्या, ठीक है। उसके बाद शंघाई, फिर उसके बाद तीसरे नंबर पे हमारी दिल्ली आती है और सबसे लास्ट में जो है मैक्सिको सिटी। तो ये क्रम बन जाएगा तीन चार दो एक। चलिए ये देखते हैं तीन चार दो एक। देखिए बी ऑप्शन आपको मिल जाएगा यहाँ पे तीन चार दो एक, यानी कि बी ऑप्शन तीसवें का क्या होगा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो टोटल ये तीस प्रश्न थे दोस्तों। तीस प्रश्न जो जनरल स्टडीज़ में अनिवार्य प्रश्न होते हैं कंपलसरी, उसमें पूछे गए थे, तो इसके हमने पूरे डिटेल बता दिए हैं। और फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट भी करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।